दिल्ली की 30 हजारी कोट के बाहर पुलिस और वकीलों के बीच हुई भिडंत का मामला बढ़ता जा रहा है मंगलवार सुभे यानि आज दिल्ली पुलिस हाई कोटर के बाहर भारी संख्या में दिल्ली पुलिस के जवान इखटा हुए है जवान अपने हाथ में काली पट्टी बांध कर पहुचे है और वकीलों के खिलाब प्रदर्शन कर रहे है आप एक बार आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं जब हम रोड पे खड़े होते हैं हमें क्या कमेंट सुनने पड़ते हैं और क्या चीज़े हम फेस करते हैं जवानों के प्रदर्शन के बीच दिल्ली पुलिस कमिशनर अमुल पठनायक ने कहा कि ये हमारे लिए परिक्षा की घड़ी है सभी जवान शांती बनाए रखें और अपनी ड्यूटी पर वापस लोटें आपको पता दे कि पुलिस जवानों की मांग है कि वकीलों के खिलाप एक्षन लिया जाना चाहिए उन्हें लगा तार डर बना हुआ है कि शहर में कही पर भी उन पर हमला हो सकता है दिल्ली पुलिस और वकीलों के बीच चल रहे मामले में केंद्री ग्री मंतराले को रिपोर्ट मिल गई है दिल्ली पुलिस ने इस रिपोर्ट को सौपा है दिल्ली पुलिस और वकीलों के बीच जारी जंग के बीच कॉंग्रेस ने केंद्र सरकार पर हमला बोला है कॉंग्रिस नेता रंदीब सुर्जेवाला ने मंगलवार को टूइट किया है और लिखा है कि 72 साल में पहली बार पुलिस प्रदर्शन पर है क्या ये है बिजेपी का न्यू इंडिया देश को बिजेपी कहां ले जाएगी कहां गुम है ग्रीम मंत्री अमिश्या मोदी है तो मुम्किन है इस मामले को लेकर दिली की सभी जिला आदालतों में आज भी वकील हरताल पर है किसी भी कोट में जज के सामने वकील ना तो खुद पेश हो रहे हैं और ना ही मुवकिल को कोट परिसर के अंदर जाने दिया जा रहा है वकील की मांग है कि 30,000 कोट में हमला करने वाले पुलिस कर्मियों को तुरंत गिरफतार किया जाए है हाला कि दिल्ली हाई कोट में इस हरताल का कोई असर नहीं है हाई कोट और सुप्रीम कोट में और दिनों की तरहे कोट में मामलों की सुनवाई चल रही है गौर तलभे कि दिल्ली में हुई घटना के बाद अनजगे भी ऐसे मामले देखने को मिले थे दिल्ली की ही साकेत कोट करकुरमा कोट के बाहर भी पुलिस वकील आमनिस सामने आये थे साथ ही उत्रप्रदेश के कानपुर में भी वकीलों ने पुलिस जवान को पीट दिया था दरसे शनिवार को तीसाजारी कोट में पुलिस और वकील भिड़ गये थे दोनों के बीच मामला इतना बढ़ गया कि पुलिस को फाइरिंग करनी पड़ी जिसके बाद वकीलों ने पुलिस जीप समेंग कई वाहनों को आग लगा दी थी और तोड़ फोड़ की आपको बता दें कि 3000 कोड के लौक अप में जब एक वकील को पुलिस जवानों ने अंदर जाने से रोका था उसी के बाद कहा सुनी बढ़ गई थी और दोनों पक्ष आमने सामने आ गए थे झाल